Hello everyone, welcome to my channel. आप देख रहे हैं Neelam Singh Channel, मैं हूं नीलम। तो सबसे पहले कैसे हैं आप लोग, क्योंकि विंटर का सीजन है और आपके शहर में सर्दियां कितनी पड़ रही हैं ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि यहाँ पे हमारे जयपुर में तो सर्दियाँ बहुत पड़ रही हैं और साथ ही सर्दियों के साथ बढ़ रही है हमारे स्किन की प्रॉब्लम। तो आज आपके लिए मैं लेके आई हूँ एक ऐसी डीआईवाई क्रीम जिसे मार्केट में अगर आप लेने जाती हैं तो फोर टू फाइव थाउजेंड में वो क्रीम आपको मिलेगी, लेकिन घबराने की बात नहीं है, वो क्रीम को इसी तरीके से आप फिफ्टी टू हंड्रेड रुपीज़ में इजी तरीके से आप बना सकती हैं, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट नेचुरल। तो क्योंकि अगर आपके स्किन में जो प्रॉब्लम सर्दियों में आ रही है, खासतौर से ड्राइनेस की प्रॉब्लम्स, इसी स्किन जो शुष्क हो जाती है हमारी और हमारे स्किन की ग्लो जो है वो ख़त्म हो जाती है और साथ ही हमारे स्किन पे बहुत सारे रिंकल, टैनिंग की प्रॉब्लम दिखाई देती है और स्किन तो डार्क होना आम बात है, क्योंकि विंटर में स्किन ज़्यादा धूप में अगर बहुत लोग बैठते हैं तो स्किन जो है वो डार्क हो जाती है। तो ऐसे में हम क्या अप्लाई करें जी तरीके से जो हमारे जो स्किन पे इतने प्रॉब्लम है तो इतने सारे प्रॉब्लम से हमारे स्किन को प्रोटेक्ट कर सके, ऐसा क्या हम लगाएं। तो ऐसा आज मैं आपके साथ शेयर करने वाले हूँ जो हंड्रेड परसेंट नेचुरल है। ये देखिए D I Y CC cream, आज आपके साथ D I Y CC cream मैं आपको शेयर करने वाली हूँ। अगर इतना बड़ा सीसी क्रीम का आप पैकेट मार्केट से लेने जाएंगी तो आपको वो फोर टू फाइव थाउजेंड में इजी तरीके से मिलेगा, लेकिन आपको मैं फिफ्टी टू हंड्रेड रुपीज़ में ये मैं घर में बनाना आपको बताऊंगी। इसलिए वीडियो में आप शुरू से अंत तक बने रहिए, क्योंकि अगर आपको इतने सारे प्रॉब्लम आप चाहती हैं कि चुटकियों में गायब हो तो इसके लिए आपको वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहना होगा। इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं है, ये आपके स्किन को हंड्रेड परसेंट ग्लोइंग बनाएगा, साथ ही आपके स्किन के ड्राइनेस को दूर करेगा, आपके स्किन को ब्राइट करेगा, रिंकल रिमूव करेगा और आपके स्किन को स्मूथ और सॉफ्ट बनाने में भी हेल्प करेगा। है ना बहुत सारे फायदे। तो इसके लिए वीडियो में आप शुरू से अंत तक बने रहिए। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जितने लोग आप मेरे चैनल पे नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि ये डीआईवाई क्रीम की जो रेसिपी है वो मैं कैसे बनाती हूँ और कितने ईजी तरीके से और ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल कैसे है। तो बिना टाइम वेस्ट के वीडियो स्टार्ट।
विटामिन सी के टैबलेट ये इजी आपको मार्केट में बहुत ही सस्ता आपको मिल जाएगा, किसी भी आपको मेडिसिन शॉप पे ये आपको मिल जाएगा इस तरीके से। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ बारह विटामिन सी के टैबलेट और विटामिन सी के टैबलेट और विटामिन सी हमारे स्किन पे क्या काम करते हैं, क्योंकि विटामिन सी में एंटीऑक्सीडेंट प्रचुर मात्रा में होता है। यह कोलेजन का निर्माण बढ़ाकर त्वचा को लचीलापन बनाता है। साथ ही इसके इस्तेमाल से त्वचा पर झुर्रियाँ और बारीक रेखाएं जो भी दिखाई देती है वो कम हो जाती है। विटामिन सी सूरज के हानिकारक किरणों से बचाव करता है हमारी त्वचा का और हमारे फेस से टैनिंग की प्रॉब्लम को रिमूव करता है। तो यहाँ पे मैं विटामिन सी के टैबलेट को इस तरह कूट के और इनको बिल्कुल पाउडर शेप में कर लूँगी। तो ये देखिए मैंने इसे पाउडर शेप में कर लिया है। अब इसे एक क्लीन बोल में हम लेंगे और इसमें हम कुछ इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे जिससे कि तैयार होगा हमारा शीशी क्रीम। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने विटामिन सी का पाउडर बना लिया है। इसमें मैं ऐड करूँगी ग्लिसरीन। ग्लिसरीन हमारे स्किन को अच्छी तरह मॉइस्चराइज करके चेहरे से ड्राइनेस को दूर करता है और हमारे चेहरे को सॉफ्ट बनाने में हेल्प करता है। साथ ही हमारे स्किन पे एक नेचुरल ग्लो लाता है। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ टू टी स्पून ग्लिसरीन, क्योंकि यहाँ पे मैंने ट्वेल्व टैबलेट लिए हैं। उसके बाद इसमें जो चीज़ मैं ऐड करूँगी वो है हमेशा की तरह एलोवेरा जेल। ये देखिए, आप फ्रेश एलोवेरा जेल इसमें यूज इसलिए नहीं कर सकती क्योंकि fresh aloe vera sorry aloe vera gel से आप क्रीम जो है जल्दी ख़राब हो जाएगी। और यहाँ पे पूरे मैं फिफ्टीन टू ट्वेंटी डेज़ के लिए क्रीम बना रही हूँ। तो यहाँ पे वन टू टू स्पून मैं यहाँ पे एलोवेरा जेल लूँगी, क्योंकि एलोवेरा जेल हमारे स्किन को सॉफ्ट बनाता है, साथ ही टैनिंग की प्रॉब्लम दूर करता है, स्किन से दाग धब्बों को दूर कर हमारे स्किन को सुंदर और सॉफ्ट बनाने में हेल्प करता है। हमारा एलोवेरा जो है वो एक अच्छी जो हमारे फेस पे मॉइस्चराइज़र का भी काम करता है। अब यहाँ पे मैं ऐड करूँगी बायो ऑयल, जो कि स्किन केयर के लिए बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है। इसे मैं अपने फेस पे लगाई और मुझे फ़र्क दिखा। तो यहाँ पे अंत तेल के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे इसी तेल को अप्लाई कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैं इसे टू टीस्पून इसमें मैं ये जो हमारा बायो ऑयल डालूंगी, ये हमारे स्किन से झुर्रियाँ को दूर करता है, साथ ही हमारे स्किन पे ग्लो लाता है, स्किन पे जो फाइन लाइन दिखते हैं उनको हटा के आपके चेहरे को सुंदर सॉफ्ट बनाने में हेल्प करता है। उसके बाद इसमें हम डालेंगे वन टीस्पून रोज़ वाटर। ये देखिए, अगर आप चाहें तो रोज़ वाटर को स्किप भी कर सकती हैं, क्योंकि रोज़ वाटर ऐड करने से हमारा क्रीम जो है थोड़ा सा लिक्विड ही हो जाता है, बट स्किन के लिए बहुत ही बेस्ट है, क्योंकि रोज़ वाटर हमारे स्किन को फेयर करने में, स्किन से डर्ट रिमूव करने में और हमारे स्किन पे एक नेचुरल ग्लो लाने में काफ़ी हेल्प करता है। तो इन सभी को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और इसमें जो लास्ट इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे वो है विटामिन ई के कैप्सूल। ये भी आपको इजी किसी मेडिसिन की दुकान पे मिल जाएगा। विटामिन सी और विटामिन ई दोनों कैप्सूल टैबलेट की जो टेन टैबलेट एक में होती है, इसमें विटामिन ई में, तो ये आपको twenty seven to thirty rupees में इजी तरीके से किसी कॉस्मेटिक दुकान पे मिल जाएंगे। ये हमारे चेहरे पे जो ड्राइनेस है उसको भी दूर करके हमारे चेहरे से रिंकल को रिमूव कर हमारे चेहरे को सुंदर चमकीला बनाने में हेल्प करते हैं। तो ये देखिए मैंने सारे क्रीम को इस तरह तैयार कर लिया है।
ये देखिए, हमारा क्रीम अब बिल्कुल तैयार है। इसे आप नाइट में अपने फेस पे एक मिनट या दो मिनट मसाज कर सकती हैं, या अगर आप चाहें तो आप सुबह में भी ऐसे आप अपने चेहरे पे मसाज कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको अपने हैंड पे अप्लाई करके दिखाऊँगी। तो इस तरह अपने फेस पे लगा के आप अपने इस तरह हैंड पे भी आप लगा सकती हैं और इसको इस तरह हल्के हल्के हाथों से मसाज करेंगे। जब इस तरह आप मसाज करेंगी और थोड़ी देर में आप देखेंगी एक सॉफ्टनेस सी फील होगी आपको और एक ग्लो दिखेगा। तो अभी मैं इस तरह मसाज करके और उसके बाद आपको दिखाऊंगी कि किस तरह ग्लो दिखेगा और इतना सॉफ्ट स्किन लगेगा आपका, क्योंकि इसमें जितने भी नेचुरल इंग्रेडिएंट्स मैंने ऐड किए हैं वो बहुत ही बेस्ट है। तो आप दोनों हैंड में फ़र्क देख सकते हैं। ये हैंड जो हमारा लेफ्ट हैंड है ग्लो कर रहा है, सॉफ्ट लग रहा है, और साथ ही अगर मेरा राइट हैंड अगर आप देखें तो अभी मेरा राइट हैंड ड्राई लग रहा है। तो इसलिए ये सीसी क्रीम हंड्रेड परसेंट नेचुरल है, हंड्रेड परसेंट बेनिफिशियल है आपकी स्किन के लिए और इसके हंड्रेड परसेंट गुड रिजल्ट है। तो इसी तरीके से आप इसे बना सकती हैं अपने घर में और बहुत ज़्यादा पैसे की सेविंग भी कर सकती हैं। जब क्रीम आपकी ये बन जाए तो इसको हम एक कंटेनर में सेव कर लेंगे और कंटेनर में सेव करके इसे आप पंद्रह से बीस दिन तक लगा सकती हैं। ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगा और आपको फ़र्क नज़र आएगा। जब इस क्रीम को आप अपने डेली स्किन केयर में शामिल करेंगी तो आपको फ़र्क नज़र आएगा, आपकी स्किन ग्लोइंग लगेगी। आपकी स्किन से ज़रूर कोई पूछेगा कि आपने अपनी स्किन पे कुछ कराया है क्या। ये बहुत नेचुरल है, जो मार्केट के महंगे क्रीम है उससे कई गुना ज़्यादा अच्छा है। तो चलिए, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक और शेयर kijiega।